देखिए क्वेश्चन ये कह रहा है, सोलह number question by conservation of linear momentum का एग्जांपल है। यानी कि सीधा कंजर्वेशन ऑफ़ मोमेंटम लाके क्या करेंगे, है ना? Problem based on conservation of linear momentum momentum लिख देते हैं शॉर्ट में। उसका एग्जाम्पल पहले दिया हुआ है शिवरा में, वो देखते हैं। देखिए, आपका दिया है सबसे पहले सिक्सटीन नंबर, या फिर सबसे पहले सेवनटीन देखते हैं, तब सिक्सटीन में आएँगे। सेवनटीन नंबर प्रॉब्लम देखिए, सत्रह नंबर। कहता man of mass fifty K start moving on earth. देखिए, पृथ्वी है, ये पृथ्वी है आपका, है ना, ये अर्थ है। इस पर एक आदमी जो है, इस पर दौड़ने वाला है। अब सोच लीजिए कैसे दौड़ेगा, जो बात समझ लीजिए, है ना। कहता है दौड़ने वाला है, तो कहता है कैलकुलेट द, कहता with what speed the the earth recoil. तो ध्यान समझिएगा, पहले अर्थ प्लस आदमी एक सिस्टम हुआ। क्वेश्चन एक तरीका समझिए, अर्थ प्लस आदमी एक सिस्टम हुआ और अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन ये कह रहा है कि आदमी और अर्थ एक दूसरे के रिस्पेक्ट में रेस्ट में, मतलब दोनों मिला के रेस्ट में है। तो कंजर्वेशन ऑफ़ लीनियर मोमेंटम लिखिएगा, P final equal to P initial. देखिए ध्यान समझिएगा, हमको ये नहीं पता है कि कौन किधर भागेगा। तो बाद में जब आदमी दौड़ने लगेगा भी वेलोसिटी से, तो लिखेंगे mass of man, velocity of man, M for man, mass of earth और वेलोसिटी ऑफ़ अर्थ, बाद में यही दोनों का मोमेंटम होगा, मास गुने वेलोसिटी मान। इनिशियल में दोनों ही रेस्ट में था, इसलिए ज़ीरो, क्योंकि वेलोसिटी नहीं तो मोमेंटम कहां से, मास गुने वेलोसिटी होता है मोमेंटम, इसलिए रेस्ट में था। हमको कहता है वेलोसिटी ऑफ़ अर्थ बताइए, तो वेलोसिटी ऑफ़ अर्थ जो होगा माइनस, इसको उलट पकड़ के ले जाएँगे, प्लस से माइनस हो जाएगा उस साइड जा करके, mass of man velocity of man divided by mass of earth. और क्वेश्चन में जो दिया है उसके अनुसार अगर बना रहे हैं अब, तो देखिए रिक्वायल वेलोसिटी का मतलब क्या होता है, रिक्वायल स्पीड का मतलब क्या होता है, ये माइनस साइन होता है। यानी दो सिस्टम पहले से रेस्ट में है, उस पर अगर कोई सिस्टम मोशन में आ गया तो दूसरा सिस्टम उसके अपोजिट में चलेगा। देखिए यहाँ प्रूफ हो गया है कि जिधर आदमी जाएगा उसके उल्टा में क्या जाएगा, अर्थ भागेगा।
अब कितना स्पीड से भागेगा ये भी निकालना है तो इसके लिए तब सोल्यूशन करना पड़ेगा। वेलोसिटी ऑफ़ अर्थ जो रिक्वायल स्पीड होगा, मास ऑफ़ मैन जो है 50 केजी है और 1.8 मीटर पर सेकेंड से वो मूव कर रहा है, जबकि अर्थ का मास है सिक्स गुने ten to power twenty four K G है। इसका मतलब हो गया छह तिया अठारह, है ना? और तीन बार का ये तो पाँच तिया पंद्रह। वेलोसिटी ऑफ़ अर्थ जो होगा आपका पंद्रह गुने टेन टू पावर माइनस चौबीस मीटर पर सेकेंड से पीछे की ओर भागेगा। इसीलिए इसका नाम पड़ा रिक्वायल स्पीड पड़ा। देख लीजिए ध्यान से, समझ लीजिए बात को। यहाँ पर बात को समझ लीजिए अच्छी तरह से। और किन्हीं को कुछ डाउट है तो बोलिए, प्रश्न पूछिएगा, उल्टा पुल्टा मत बोलिएगा कि फिर से समझा दीजिए। किन्हीं को कोई डाउट है तो बोल सकते हैं, नहीं तो हम आगे बढ़ेंगे। स्क्रीनशॉट लीजिए। करते हैं। तो देखिए प्रॉब्लम बेस्ड ऑन एक्सप्लोजन, पहले दो पार्टिकल का एक्सप्लोजन मतलब कि विस्फोट के आधार पर। तो देखिए अगर ब्रेक्स इनटू टू पार्ट, मतलब इसमें केस फ़र्स्ट में ब्रेक्स इनटू टू पार्ट, मात्र दो पार्ट में ब्रेक होगा, तब का कंसेप्ट समझिए। कहेगा कि एक कोई बम है, एक कोई सिस्टम है जो दो पार्ट में टूट गया, विभक्त हो गया, मतलब तब क्या होगा। तो देखिए जब कॉलिजन एक्सप्लोजन के जस्ट पहले एक बड़ा सा मास है जो रेस्ट में, इसकी वेलोसिटी नहीं है, तो कंजर्वेशन ऑफ़ मोमेंटम इसमें भी लगेगा, क्योंकि एक्सटर्नल फोर्स नहीं लग रहा है। बताइए बम फटेगा उसमें एक्सटर्नल फोर्स कहाँ लगा है? आपको धक्का मारने से फट गया, ऐसा क्वेश्चन में तो नहीं कहेगा, जब कहेगा तो देखा जाएगा। एक्सटर्नल फोर्स रहेगा तो मोमेंटम कंजर्व नहीं होगा। तो यहाँ पर एक्सटर्नल फोर्स है नहीं, इंटरनल फोर्स के कारण जो भी हुआ होगा। तो बाई कंजर्वेशन ऑफ़ मोमेंटम की बात करते हैं। By conservation of linear momentum पूरा होता है, लेकिन बार बार मैं मोमेंटम ही लिखूँगा, इस बात को याद रखिएगा। तो यहाँ पर देखिए P final equal to P initial होगा। इनिशियल में दोनों ज़ीरो है, मास गुना वेलोसिटी ज़ीरो है। क्यों ज़ीरो है आप समझ सकते हैं बात को। बाद में मान लीजिए दो पार्ट में डिवाइड हो गया, तो एक होगा एम वन we one, एक होगा एम टू we to, पता नहीं। लेकिन जब दो पार्ट में डिवाइड होगा तो इतना तो पता चल गया कि M one V one equal to होगा minus M two V two. यानी कि अब ये फार्मूला अगर आपको याद रहेगा तो मज़ा आ जाएगा।
यहीं से डायरेक्ट बन जाएगा, इतना लगाने की ज़रूरत नहीं है एग्ज़ाम में। अगर कोई ऑब्जेक्ट दो पार्ट में डिवाइड हो गया तो क्या करेंगे, कैसे क्वेश्चन बनाएँगे? तो इस तरह से बनाएँगे, यानी कि कंजर्वेशन ऑफ़ मोमेंटम लगाएँगे। इनिशियल में दोनों रेस्ट में था ज़ीरो, फाइनल में ये हो गया। अब इसी का एग्जाम्पल है एक आपका एस सी वर्मा का सोलह नंबर प्रॉब्लम। सोलह नंबर प्रॉब्लम में देखिए क्या कहता है, एक यूरेनियम है, न्यूक्लियस है, यूरेनियम न्यूक्लियस होता है, उसका मास 238 होता है और एटॉमिक नंबर जो है 92 होता है। क्या होता है? 92 होता है। ऐसे इसमें लिखा नहीं है। मान लीजिए कि यूरेनियम एक बम है, इसी से बम बनाया भी जाता है सबसे खतरनाक वाला। इसका मास 238 है और बानवे है, एटॉमिक नंबर है। कहता है ये थोड़ा देर के बाद टूट गया, टूट गया तो क्या हुआ भाई, एक बना आपका थोरियम और एक अल्फा पार्टिकल बाहर निकल गया। कहता है इतना assume the mass of nucleus proportional to mass of the number, ठीक है, कैलकुलेट the recoil speed. तो यहाँ से जब पहले यूरेनियम रखल था, इसमें दो पार्ट में टूट गया, एक वो अल्फा पार्टिकल टूट गया और रेसिडुअल जो है आपका थोरियम बन गया, रेसिडुअल है जो थोरियम बन गया। तो टूटने के बाद इसमें क्या होगा, तो कहता है कि <coughs> अल्फा पार्टिकल का स्पीड दे दिया है कि कितना मूव किया है, तो रेसिडुअल न्यूक्लियाई का मतलब थोरियम कितना स्पीड से भागेगा वो पूछ रहा है। मतलब इसमें कुछ हुआ हुआ घटना, तो वो पार्टिकल उससे बाहर निकल गया। सेम कंडीशन देखिए यहाँ पर है, फूटा टूटा, दोनों में एक ही कंडीशन लगेगा। तो यहाँ पर फिर आप क्या लिखिएगा, देखिए यहीं से बना दीजिए, अब उतना करने की जरूरत क्या है, आपको यहीं से बन जाएगा क्वेश्चन। अगर आप लिखिएगा वेलोसिटी ऑफ रेसिडुअल न्यूक्लियाई लिखिएगा तो लिखिएगा minus mass of alpha velocity of alpha और divide mass of residual nuclei. Direct divide कर दिए, देख लीजिए यहाँ से कंसेप्ट लगा दिए हैं, जिसको निकालना है उसको इधर रहने दिए वेलोसिटी, और मास ऑफ अल्फा आपको दिया हुआ है, कितना दिया हुआ है मास ऑफ अल्फा, चार, नहीं दिया तो आपको याद होना चाहिए अल्फा पार्टिकल में दो और चार होता है मास नंबर, हीलियम के न्यूक्लियस को कहते हैं। वेलोसिटी ऑफ अल्फा भी दे दिया होगा, वेलोसिटी ऑफ अल्फा दिया हुआ है यहाँ पर 1.4 point four into ten to power seven, one point four into ten to power seven metre per second से भागा था। और रेसिडुअल का न्यूक्लियाई का मास कितना होगा, तो 238 मास पहले से था, और चार टूट गया था 234 बचा होगा, तो 234 से भागा दीजिए, इतना मीटर पर सेकंड आपका आंसर आ जाएगा। यानी कहने का मतलब जो है आप समझ चुके होंगे अच्छी तरह से। तो ये था प्रॉब्लम बेस्ड ऑन एक्सप्लोजन। विस्फोट में आपका क्या होगा, तब दो पार्ट में डिवाइड होगा, चाहे बम रहे चाहे कुछ भी रहे, या आप खड़े हैं एक बार, जैसे कि आप ध्यान समझिएगा, आप इस कंधा पर 20 किलो और इस कंधा पर 20 किलो रख के आप खड़े हैं एकदम आराम से, है ना, आ एक वो कंधा से बॉल एक बार अपने से गिर जाएगा तो आप उसी खड़ा रह पाइएगा, जब इधर से गिरेगा ना तब इधर टक जाइएगा।
इसी को कहते हैं रिकॉइल कहते हैं। मतलब कहने का मतलब आप क्या कीजिए, दो हाथ में ऐसे पूरा लोड, छोटा मोटा को तो बॉडी हम लोग सस्टेन कर लेता है, लेकिन चालीस किलो इधर चालीस किलो हाथ में लटके रहिए, आए वो हम लावे ऐसे कैची, आ एक तरफ का झोला को काट दे तो इधर वाला काटेंगे ना तो इधर वाला झोला आपको इधर झुका देगा। मतलब कहने का मतलब रिक्वायल होगा, कोई सिस्टम से वो पार्टिकल बाहर निकला, टूटा फूटा जो भी कंसेप्ट रहे, क्वेश्चन लिखने का लैंग्वेज यहाँ डिफरेंट हो सकता है, बट प्रॉब्लम बनाने का तरीका एक ही होगा, वो समझ लीजिए आपका ये कंडीशन है। जल्दी से बताइए कि कुछ पूछना है तो। देखिए केस सेकंड में इनटू थ्री पार्ट में डिवाइड करना है। अगर कोई बम है जो तीन टुकड़ा में टूट गया हो तो इसमें भी दो कंडीशन है। अगर इसमें ए नंबर में दो कंडीशन है, अगर ये बम फूटा तो दो पीस अगर एक तरफ गया, दो पीस अगर तीन पार्ट में टूटा तो दो पीस अगर एक तरफ गया तो बचा हुआ पीस तीसरा होगा जो किधर जाएगा। दो पीस अगर एक तरफ भागा तब का कहानी, तो दो पीस जब एक तरफ भागेगा तो कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम लगाइएगा, by conservation of P, momentum के कंजर्वेशन से चलिएगा, दो पीस में टूटा तब, और दो मतलब तीन पीस में टूटा टूटा और दो को एक तरफ गया तब क्या होगा, तब आपको लिखेंगे, देखिए इनिशियल तो हमेशा जीरो होगा, P final equal to P initial लिखेगा, इनिशियल हमेशा जीरो, फाइनल की बात कीजिए, दो को एक तरफ गया तो एक तरफ गया तो लिखेगा M one V one M two V two, आ एक वो किधर गया वो नहीं पता है तो इसको वेक्टर रूप में लिखिएगा, दो से ज्यादा होगा तो माइनस से केवल काम नहीं चलेगा, और plus M three V three ये भी वेक्टर रूप में I equal to zero, initial तो जीरो था, लेकिन जब एम थ्री we three निकालिएगा, ये आपको निकालना है एम थ्री we three, तो ये होगा minus M one V one M two V two, और we three निकालना हो तो डायरेक्ट निकाल दीजिएगा, क्या M one V one M two V two by M three, ऐसे निकल जाएगा डायरेक्ट आपको, मतलब कि दो को एक तरफ भागेगा तो सीधा सीधा बना देना है। लेकिन इसका बी पार्ट में अब क्वेश्चन में कहेगा यही दो कंडीशन ही है, एक बम रखा हुआ था फट गया, एक पार्ट भागा इधर we one velocity से जिसका मास एम वन था, एक पार्ट भागा इधर एम टू है जो we to है, मतलब परपेंड लिखेगा क्वेश्चन कि एक दो पीस जो है परपेंडिकुलर फ्लाई किया, तब तीसरा पीस का क्या हुआ, अब यहाँ पर आप संभल जाइए, नहीं तो आपसे गलत आंसर आएगा। क्या संभलना है? अब यहाँ पर आई जे करके लिखना पड़ेगा, वेक्टर यूज़ करना पड़ेगा। यानी आप लिखेंगे फाइनल में तो ज़ीरो होगा ही, P initial equal to P final equal to P initial होगा, इनिशियल में तो ज़ीरो होगा, लेकिन फाइनल में क्या क्या लिखिएगा? लिखिएगा M one V one I cap, M two V two J cap और एम थ्री भी थ्री पता नहीं, उस पर वेक्टर देके छोड़ दीजिए। अब आप लिखिएगा M three V three equal to minus लिखाएगा M one V one I cap और M two V two J cap. अब बताइए आई जे का सोल्यूशन कैसे होता है, वो आप करना पड़ेगा, वेक्टर का रिज़ल्ट लगाना पड़ेगा। जब दो वेक्टर आई जे में रहता था तो रिजल्टेंट कैसे निकालते थे, अंडर रूट इसका स्क्वायर प्लस इसका स्क्वायर। उधर कैलकुलेशन कर लीजिएगा तब इधर एम थ्री से डिवाइड कीजिएगा। यानी कि अगर हमको we three का मैग्नीट्यूड निकालना होगा तो हम वेक्टर वाला रूल लगाएँगे पहले, एम वन we one का whole square, M two V two का होल स्क्वायर, अब बाई एम थ्री होगा। मतलब निकालने का टेक्निक और तरीका याद रखिए कैसे कैसे। देखिए कॉलिजन में थ्योरी जो पिछले क्लास में पढ़े थे वही है, लेकिन उस थ्योरी से क्या बनेगा पता नहीं, लेकिन क्वेश्चन बनाने का यहाँ टेक्निक बहुत सारा है, है ना। वो टेक्निक को आपको समझना ही पड़ेगा हर हाल में। क्वेश्चन का टाइप ऑफ प्रॉब्लम, तो हम अभी तीसरा टाइप ऑफ प्रॉब्लम बता रहे हैं आपको। एक तो सिंपल बताए कैसे लगेगा रिकॉइल वाला, एक एक्सप्लोजन में, तो एक्सप्लोजन में दो केस, एक केस पहले पढ़ लिए हम लोग कैसे बनेगा, दूसरा केस जब तीन पार्ट में डिवाइड होगा तब तीन पार्ट में डिवाइड होगा तो दो कंडीशन होगा, एक पैरेलली भेजेगा एक परपेंडिकुलर, या डिफरेंट एंगल पर भेज दे, डिफरेंट एंगल पर तो ये रिजल्ट निकालिएगा, उसमें एंगल दे रहेगा कि आई जे के बीच में एंगल कितना साठ डिग्री है, बीस डिग्री है, तीस डिग्री है, तो यहाँ पर रिजल्टेंट का फॉर्मूला लगेगा A square plus B square plus two A B cos theta का अंडर रूट। लेकिन आज तक कोई बुक में आना कोई एग्जाम में पूछा हुआ, आपको बुक और एग्जाम में जो भी क्वेश्चन आया है अभी तक में जो आपके सिलेबस के अंतर्गत है, तो उसमें जब तीन पीस में डिवाइड होगा तो सबसे ज्यादा ये फेमस क्वेश्चन है, सबसे ज्यादा परपेंडिकुलर फ्लाई करेगा तो क्वेश्चन कैसे बनाएँगे, परपेंडिकुलर नहीं फ्लाई करेगा तो क्वेश्चन कैसे बनेगा। देखिए थ्योरी समझ में आया कि नहीं, इसका टेस्ट तो लेना पड़ेगा हमको अभी का अभी तुरंत, है ना। तो देखिए इसके टेस्ट को समझने के लिए आपका लेना ही पड़ेगा हर हाल में, तो इसीलिए आप क्या कीजिए क्वेश्चन नंबर 18 बनाने का कोशिश कीजिए, 18 नंबर एस सी वर्मा का, और उसके बाद जो है क्वेश्चन नंबर आपको 22 नंबर, दो को क्वेश्चन बनाना है। आपके पास पांच मिनट का टाइम है, इसको स्क्रीनशॉट लीजिए, जो करना है कीजिए, पांच मिनट के अंदर दोनों क्वेश्चन कम से कम जरूर पढ़ लीजिए।
देखिए बात को समझ लीजिए अच्छी तरह से, है ना। बहुत लोग तो सोचते हैं कि सर बता ही देते हैं, आराम करते हैं, पांच मिनट देते हैं बनाने के लिए, बहुत लोग आराम फरमाते हैं। देखिए अठारह का ए नंबर क्वेश्चन, एटीन का ए नंबर प्रॉब्लम। क्वेश्चन कहता है if electron and anti neutrino ejected along the same direction, यानी कि न्यूट्रॉन है, एक न्यूट्रॉन है जिससे इलेक्ट्रॉन और एंटी न्यूट्रिनो सेम डायरेक्शन में गया है, ऐसा क्वेश्चन में कह दिया। तो कहता है निकालना है आपको find recoil speed of proton. Very good question. Conservation of momentum से P final equal to P initial लिखे हुए कीजिएगा आप हर हाल में, है ना। तो देखिए अब सेम डायरेक्शन में तो वो एजेक्ट हुआ है, तो सेम डायरेक्शन में गया है, तो momentum of electron, momentum of anti neutrino दोनों सेम डायरेक्शन में है। अब मोमेंटम ऑफ प्रोटॉन आपसे जो है प्रोटॉन का पी फॉर प्रोटॉन, अब इतना याद रखना पड़ेगा, नहीं तो कितना लिखिएगा, सबका नाम लिख दिए हैं। तो मोमेंटम ऑफ प्रोटॉन में लिखिएगा mass of proton into velocity of proton का वेक्टर, आई माइनस साइन जाएगा, आई दोनों मोमेंटम उधर जाके निगेटिव है, इसका इसका मोमेंटम का वैल्यू यहाँ दे दिया था क्वेश्चन में, तो हमारे लिए तो और अच्छा है। इजेक्टेड इलेक्ट्रॉन है जब मोमेंटम 1.4, मोमेंटम में दिया था 1.4 point four into ten to power minus twenty six K G, और एंटी न्यूट्रिनो का दिया था कितना दिया है 0.64, 0.64 गुने ten to power minus twenty six K G ऐसा दिया है। यानी सत्ताईस लिखा था ना, तो हम इसको इधर किए सिक्स पॉइंट फोर के बदले, है ना। तो वेलोसिटी ऑफ प्रोटॉन रिक्वायल का निकाल रहा था तो माइनस होगा, ये दोनों को जोड़िए तो कितना होगा, चार होबे करेगा, और छह चार दस होगा, और एक एक दो होगा, गुने ten to power minus twenty six. आप प्रोटॉन का मास वन पॉइंट सिक्स के वन गुने टेन टू पावर क्या होता है माइनस सत्ताईस, ऊपर जाके दस हो जाएगा ये, यानी बीस हो जाएगा ये। आप बीस बटा वन पॉइंट सिक्स तो लगभग डेढ़ है, तब बारह डेढ़ है अठारह, बारह के आसपास आंसर आ जाएगा, ट्वेल्व के आसपास, ट्वेल्व के आसपास क्या आ जाएगा आपका आंसर आ जाएगा, ट्वेल्व मीटर पर सेकेंड के आसपास, है ना। यानी बात आप समझ सकते हैं हम क्या कहना चाह रहे हैं जो, है ना। इसका कितना आ जाएगा आपका ट्वेल्व के आसपास आंसर। तो ट्वेल्व पॉइंट टू मीटर दिया हुआ है एस के पीछे देख लीजिए, twelve point two metre per second आपका आंसर आ गया रिक्वायर्ड स्पीड ऑफ प्रोटॉन। देखिए बी पार्ट में क्या कहता है, बी पार्ट में कहता है न्यूट्रॉन जो एक्सप्लोड किया ना, तो दो गो परपेंडिकुलर फेंकाया है, कौन, एगो न्यूट्रिनो और एगो इलेक्ट्रॉन परपेंडिकुलर, तब कहता है इसका बताइए। तो जब परपेंडिकुलर जाएगा तो हम तो फिर से कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम लिखिए, P final equal to P initial, initial फिर से जीरो है। आप फाइनल में लेकिन लिखिएगा तब momentum of electron I J cap, ये जे कैप है, और न्यूट्रिनो को माने है क्या, आई कैप, तब पी न्यूट्रिनो क्या होगा, आई कैप, और यहाँ होगा mass of proton into velocity of proton, ये तो निकालना ही था तो इसको जीरो। देखिए दोनों परपेंडिकुलर तो ऐसे लिखे हैं, अभी बताए थे क्या करना है आपको। तो वेलोसिटी ऑफ प्रोटॉन जब निकालने चलिएगा रिकॉइल स्पीड, तो माइनस साइन तो होगा ही। और देखिए पी ऐसे I cap P E J cap और divide by mass of proton, लेकिन ये आई और जे में है तो बोले थे रिलेशन कैसे निकलता है, आई जे में रहेगा तो कैसे जोड़ेंगे, परपेंडिकुलर रहेगा तो स्क्वायर करके अंडर रूट करना पड़ेगा। इस बात को आप समझ लीजिए पहले हर हाल में, तभी आपका काम बनेगा। परपेंडिकुलर इजेक्ट किया गया है तो अब आपका इसका अगर वेलोसिटी ऑफ प्रोटॉन लिखते हैं तो इसका मैग्नीट्यूड लिखना पड़ेगा। अब मैग्नीट्यूड क्या होता है ये बात आपको अच्छी तरह से पता है। लिखिएगा पी न्यू का स्क्वायर और पी ई का स्क्वायर बटा मास ऑफ प्रोटॉन, जब मैग्नीट्यूड ही लिखना है तो तब वेलोसिटी ऑफ रिकॉइल प्रोटॉन क्या होगा भाई, इस दोनों मोमेंटम का स्क्वायर, इसका स्क्वायर प्लस इसका स्क्वायर, तो हम भी कम चालाक नहीं है, ये दोनों का स्क्वायर करना है तो ten to power minus twenty six पहले ही कॉमन ले लेते हैं, कहानी खत्म। और अंडर रूट में तब क्या किया जाएगा, अब वन पॉइंट फोर का स्क्वायर, जीरो पॉइंट सिक्स फोर का स्क्वायर, गुना भाग भी करने आना चाहिए, यानी कि वही नहीं आता हो तो टेन टू पावर कॉमन आ गया था, और डिवाइड बाई वन पॉइंट सिक्स सेवन गुने टेन टू पावर माइनस सत्ताईस, तो दस यानी वीपी आ गया। अब आपको गुना भाग करना, हम कुछ ना करेंगे, दस बटा वन पॉइंट सिक्स सेवन, अब अंडर रूट में जो है आपने कर लीजिएगा, छोड़िए अब हम क्या करके दिखाएं, है ना। सोल्यूशन थोड़ा बहुत कीजिएगा तब ना मजा आएगा कि गुना भाग भी करने आना चाहिए। अब इतना में भी अगर किन्हीं को कोई कष्ट हो रहा है तो डाउट पूछ सकते हैं, हम आपके साथ हैं। देखिए तो अगला टाइप में पढ़ना है reflection of ball from wall, reflection of ball from wall, यानी दीवार से बॉल का रिफ्लेक्शन वाले बारे पे करना है। रिफ्लेक्शन।
Reflection of ball from wall या रोड, जैसे आपको बनाना है बनाइए, रोड से रिफ्लेक्शन कराएँ या वाल से, कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है, दोनों का प्रोसेस कंडीशन सब कुछ सेम होता है। ये बात आप अच्छी तरह से समझ सकते हैं, ठीक है, बात समझ सकते हैं अच्छी तरह से हम क्या करना चाह रहे हैं। चलिए हम इधर से बनाते हैं, जमीन पर रिफ्लेक्शन करवाते हैं। बहुत आप लोग पिट्टो गेम खेले हैं, है ना। यहाँ से एक गेंद को फेंक दिया ऐसे, यहाँ से ऐसे एक गेंद को फेंके, यहाँ जाके टकरा गया, तो जहाँ टकराएगा वहाँ पर तो नॉर्मल खींचना पड़ेगा, क्योंकि रिफ्लेक्शन का कंडीशन नॉर्मल से चालू होता है। ये गेंद जो है यहाँ से फिर रिफ्लेक्ट होके इधर भाग गया। देखिए यहाँ पर जो क्वेश्चन में कहा गया, अगर कुछ नहीं दिया रहे, देखिए आपके एग्जाम के क्वेश्चन में यदि कोई इंफॉर्मेशन नहीं दिया रहे ई के बारे में, कोफिशिएंट ऑफ रेस्टिट्यूशन के बारे में, तो हर हाल में ई का वैल्यू वन लेना है। यानी कि नहीं दिया है इसका मतलब आपका क्या है, वो परफेक्टली इलास्टिक कोलिजन के बारे में बोल रहा है। यहाँ भी कुछ नहीं दिया है तो आप याद कीजिए परफेक्टली इलास्टिक कोलिजन होगा, परफेक्टली इलास्टिक कोलिजन होगा। और ये थीटा एंगल पर नॉर्मल के साथ इंसिडेंट किया था गेंद, इसका मोमेंटम जो इनिशियल में था वो मास गुने वेलोसिटी है, आप फाइनल में भी इसका मोमेंटम मास गुने वेलोसिटी है। कहिए गजब सर, कॉलिजन में वेलोसिटी लॉस नहीं किया क्या? तो याद कीजिए पिछले क्लास में लिखाए थे, अगर चींटी हाथी को धक्का मार दे तो हाथी का तो कुछ नहीं होता है, चींटी उसी रफ्तार से लौट जाती है, उसका मोमेंटम में चेंज नहीं होता है। याद करवाए थे, याद कीजिए पिछले क्लास में एक डेरिवेशन कराए थे। तो ये देखिए रोड, पृथ्वी, ये गेंद के सामने हाथी नहीं है। आपका दीवार पर गेंद को जितना स्पीड से मार दिया उतना ही स्पीड से बाहर आएगा। यानी यहाँ पर ये बात याद रखना है कि यहाँ पर hundred percent perfectly elastic collision है, तो हर हाल में गेंद जितना स्पीड में टकराएगा उतना ही से लौटेगा। रिफ्लेक्शन के क्वेश्चन में हर हाल में उतना ही से लौटेगा, इस बात को याद कर लीजिए, ठीक है। आपके एग्जाम में यहीं तक सिलेबस में आएगा क्वेश्चन। तो यहाँ थीटा है, यहाँ पर देख लीजिए, बात को समझ लीजिए अच्छी तरह से। तो अब देखिए ये रिफ्लेक्ट कर गया, तो यहाँ का मोमेंटम यहाँ का मोमेंटम सेम है, तो हमको निकालना है change in momentum, change in momentum of ball निकालना है, यानी चेंज इन मोमेंटम निकालना है। Change in momentum, momentum of ball निकालना है। बॉल का चेंज इन मोमेंटम को हम डीपी वेक्टर से डिनोट कर रहे हैं, अभी वेक्टर की बात करेंगे। और चेंज का मतलब होता है final vector minus initial vector always, चाहे कहीं भी हो, कोई भी एग्जाम में हो, कहीं कंडीशन हो, आप कोई भी चैप्टर में पढ़ रहे हैं, चेंज का मतलब क्या होता है? फाइनल में से इनिशियल को घटाना है। तो देखिए इनिशियल वाला जो कंडीशन आप वेक्टर अगर लीजिएगा तो इसको एक्स एक्सिस मानिएगा आप, इसको वाई एक्सिस मानिएगा, जैसे नहीं जो मानते हैं, मान लीजिए क्या दिक्कत है। अब देखिए इनिशियल का जो मोमेंटम का डायरेक्शन इधर है, ये बात आपको समझ में आना चाहिए। और यदि ये एंगल थीटा है तो ये एंगल थीटा होगा, यानी इनिशियल का डायरेक्शन यदि इधर है, आया था इधर से, लेकिन डायरेक्शन तो इधर था ना, तो हम लोग वेक्टर में डायरेक्शन की बात करते हैं। तो जिधर से एंगल सट कर उधर cos P I cos theta, आप P I sine theta, initial वाले की बात करते हैं। फाइनल में इधर की ओर है डायरेक्शन ऑफ मोमेंटम, तो इधर होगा पी फाइनल कॉस थीटा, आप P final sine theta. Any problem? कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो हमको कहाँ प्रॉब्लम है, हम भी लिखते हैं चेंज इन मोमेंटम का फॉर्मूला। फाइनल में क्या है भाई, तो फाइनल में एगो आई में है, एगो जे में है। P final cos theta J cap, P final sine theta I cap minus initial में क्या है, तो इनिशियल में है आपका <clears throat> minus P I cos theta J cap, minus में देखिए डाउनवर्ड है, माइनस में है, माइनस में है, डाउनवर्ड है, समझते रहिएगा बात को। Plus P I sine theta I cap, देखिए एकदम क्लियरली लिखे हैं, कुछ नहीं किए हैं, लेकिन जब माइनस करेंगे तो इसको ये प्लस कर देगा, इसको माइनस कर देगा, है ना। और आपको पता है यहाँ पर पहले से P I equal to P final है, मास गुना वेलोसिटी, मास गुना वेलोसिटी है, दोनों इक्वल है, इसीलिए ये वाला टर्म ये वाला टर्म उड़ जाएगा, क्योंकि ये प्लस में आई माइनस उसको माइनस कर देगा। तो चेंज इन मोमेंटम जो बचेगा आपको डेल पी वेक्टर फॉर्म में लिखिएगा तो क्या आएगा, ये जे है, ये भी जे है, लेकिन प्लस प्लस हो गया, तो आपका आ गया two into P final cos theta J cap. Initial final same है, इसीलिए इसको मत याद कीजिएगा आप, आप याद इसको कीजिएगा कि डेल पी जो है two into mass into velocity into cos theta J cap है। हर हाल में याद रखिएगा, हर हाल में याद रखिएगा, इसको भूलिएगा नहीं। चेंज इन मोमेंटम जो है आपका two M V cos theta J cap आया वेक्टर फॉर्म में। और अगर मैग्नीट्यूड के टर्म में देखते हैं तो चेंज इन मोमेंटम का फॉर्मूला आपको याद करना है two M V cos theta. ये रिफ्लेक्शन के केस में बॉल का चेंज इन मोमेंटम होगा, रिफ्लेक्शन के केस में बॉल का क्या होगा, ये चेंज इन मोमेंटम होगा, इसको याद रखना पड़ेगा इस फॉर्मूला को। आप देखिए एग्जाम्पल की बात करते हैं, चेंज इन मोमेंटम का डायरेक्शन किधर है, नॉर्मल की तरफ है। देखिए जे वेक्टर यही दिखा रहा था, चेंज इन मोमेंटम का डायरेक्शन किधर है, नॉर्मल की तरफ है, हर हाल में नॉर्मल की तरफ है। तो याद कीजिए, पिट्टो खेले हैं गेंद से मारने वाला, बचपन में बहुत बार खेल खेले होंगे, प्लास्टिक वाला कचका वाला बॉल से। अगर देखिए हाथ आपका ऐसे है।
और गेंद अगर सीधा सीधा पर बैठ जाता था कभी तो बहुत ज़ोर से चोट लगता था। लेकिन गेंद अगर तिरछा ऐसे लगता था तो कम, क्योंकि चेंज इन मोमेंटम कम है तो मैक्सिमम चेंज इन मोमेंटम कब होगा? जब थीटा ज़ीरो डिग्री होगा। नहीं समझे मेरी बात। मैक्सिमम चेंज इन मोमेंटम कब होगा? For maximum change in momentum, for maximum change in momentum momentum maximum momentum का चेंज करना है तो कॉस थीटा का वैल्यू वन होना चाहिए, थीटा बराबर ज़ीरो डिग्री होना चाहिए, तब ना मैक्सिमम होगा। और डेल पी जो मैक्स होगा वो कितना होगा भाई? तो टू एम भी होगा। इससे ज़्यादा चेंज इन मोमेंटम कब हो, नहीं ज़्यादा होगा। आई कब होगा? फॉर नॉर्मल इंसिडेंट केस में। यहाँ फिर से लिखते हैं, फॉर नॉर्मल इंसिडेंट में होगा। बड़े बाप रे, बड़ा खतरनाक खतरनाक नॉर्मल इंसिडेंट, इंसिडेंट है, समझ लीजिए बात को। नॉर्मल इंसिडेंट में सबसे ज़्यादा होगा। और बात खतरनाक इसलिए है कि सोचिए, नॉर्मल मतलब मतलब 90 डिग्री होता है, परपेंडिकुलर होता है, लेकिन नॉर्मल इंसिडेंट में यहाँ ज़ीरो डिग्री हो रहा है, क्योंकि दो वो जगह ऐसा चीज़ होता है, एक आपका यहाँ कॉलिजन रिफ्लेक्शन के केस में और एक लाइट के केस में एंगल मेज़रमेंट होता है नॉर्मल के साथ, इसीलिए ऐसा होता है। देखिए एंगल मेज़रमेंट नॉर्मल के साथ करते हैं, इसीलिए आया टू एम भी कॉस थीटा, और नहीं तो अगर इधर से करते तो two M U V sine theta, तो एंगल किधर से दिया इस पर देखना पड़ेगा आपको, एंगल नॉर्मल के साथ दिया किधर, अगर नॉर्मल के साथ एंगल नहीं दिया है, इधर से दिया है, तो मेरे फॉर्मूला में इधर का एंगल 90 में घटा के लिखना पड़ेगा। क्वेश्चन कैसे बनेगा उसको समझिए, तब जाके बात बनेगा। अब चेंज इन मोमेंटम आपका आ गया कि कितना निकलेगा, इस बात को आप समझ गए होंगे अच्छी तरह से, देख लीजिए ध्यान से। चेंज इन मोमेंटम की बात किए हैं, अगर इसके बाद भी कुछ पूछना है तब बोलिए। देखिए आपका ट्वेंटी नंबर प्रॉब्लम क्या था, ट्वेंटी में दो नंबर, दो पार्ट है, ए पार्ट एक है। ए पार्ट में कहता है magnitude of the change in momentum क्या होगा, तो चेंज इन मोमेंटम का मैग्नीट्यूड निकालना, तो चेंज इन मोमेंटम तो आपको पता है, और उसका मैग्नीट्यूड का formula two M V cos theta होता है, ये भी बात आपको पता है, अभी अभी जस्ट निकाले थे। तो टू मास ऑफ़ बॉल जो है पचास ग्राम है, इसको केजी में थोड़ा बदल डालिए, और वेलोसिटी जो है टू है, और एंगल कॉस पैंतालीस डिग्री है, तो यहाँ तो वन बाई रूट टू हो जाएगा, तो यानी कि हंड्रेड रूट टू हो गया ये सौ और one root into ten to power minus three, तो आपको हो गया रूट टू का one point four one four होता है, तो one point four one four K G metre second minus one हो गया चेंज इन मोमेंटम, डायरेक्ट यहाँ से निकल गया। लेकिन बी पार्ट में क्या कहता है, बी पार्ट में change in the magnitude of momentum. देखिए यहाँ था मोमेंटम में चेंज का, देखिए ध्यान सुनिएगा दोनों लैंग्वेज में अंतर क्या है। यहाँ है मोमेंटम में चेंज जो हुआ उसका मैग्नीट्यूड बताइए, तो ये हो गया। और दूसरा में कह रहा है कि change in magnitude of momentum, तो नो चेंज होगा। देखिए दूसरा नंबर का जो है part change in the magnitude, तो देखिए पहले भी मैग्नीट्यूड ऑफ मोमेंटम एम भी था, बाद में मैग्नीट्यूड ऑफ मोमेंटम एम भी है। Since no change in momentum, no change in magnitude, magnitude of momentum, दोनों क्वेश्चन अलग है, याद कर लीजिएगा। मैग्नीट्यूड ऑफ मोमेंटम में कोई चेंज नहीं हुआ, लेकिन मोमेंटम में चेंज हुआ, क्योंकि यह स्केलर क्वांटिटी है, इसमें चेंज नहीं हुआ, वेक्टर के कारण वो चेंज आया है, वो वेक्टर के कंडीशन से निकला था। उसी तरह से 21 नंबर क्वेश्चन में कहता है change in the linear momentum of photon as beam reflected by mirror. तो मिरर से जब रिफ्लेक्ट कर रहा है तो यही ना आया होगा, ये मिरर है, ये दर्पण है आपका, ये गिरा होगा इधर रिफ्लेक्ट कर गया होगा, इंसिडेंट एंगल कुछ दिया होगा आपका, हर हाल में थीटा दिया है। तो चेंज इन मोमेंटम का फॉर्मूला तो पहले से आपको याद है, M V two cos theta. और देखिए मोमेंटम ऑफ फोटोन जो होता है उसका फॉर्मूला लिख दिए हैं वो एच बाई लेमडा, यानी इसके बदले दिया हुआ है एच बाई लेमडा, इसके बदले क्या दिया हुआ है एच बाई लेमडा क्वेश्चन में। इसलिए चेंज इन मोमेंटम क्या हुआ two H by lambda into cos theta आपका आंसर हो गया। कुछ पूछना है तो बोल सकते हैं, नहीं तो फिर से हम अगले कंसेप्ट की ओर बढ़ेंगे। देखिए 41 नंबर क्वेश्चन में क्या है, 41 नंबर प्रॉब्लम में क्या है इस में कहता है mass of 2 KG is moving on a frictionless horizontal surface with velocity 1 meter per second towards a block of equal mass kept at rest. A spring constant is 100. Find the maximum compression of energy. ये सब क्वेश्चन जो है अति उत्तम प्रॉब्लम है, अति उत्तम है, समझ लीजिएगा। यहाँ एक स्प्रिंग लगा दिया गया है ऐसे, और ये इनिशियली रेस्ट है, यानी U2 इसको मानिए इसका जीरो है, और एक ऑब्जेक्ट जो है ऐसे जो मूव कर रहा है, इसका इनिशियल स्पीड जो है आपका 1 मीटर पर सेकेंड है।
और इसका भी मास दो केजी है, इसका भी मास दो केजी है। अब आप खुद सोचिए, अब यहाँ पर देखिए क्या क्या हो सकता है पॉसिबिलिटी। क्या ये जाएगा ब्लॉक सबसे पहले स्प्रिंग से टकराएगा कि इस ब्लॉक से टकराएगा? तो इसको ए मान लीजिए, इसको बी मान लीजिए। पहले स्प्रिंग से टकराएगा तो स्प्रिंग धीरे धीरे कंप्रेस होने लगेगा। देखिए प्रोसेस को समझिए, स्प्रिंग धीरे धीरे कंप्रेस होने लगेगा तो इसके अंदर एक टेंशन फोर्स डेवलप होगा, वह स्प्रिंग इस पर फोर्स लगाएगा, तब ये धीरे धीरे मोशन में आने लगेगा, और तेजी से कंप्रेशन करता जाएगा। When both block move together, क्योंकि ये स्मूथ है, जब दोनों ब्लॉक एक साथ मूव करने लगेगा तो स्प्रिंग में थोड़ा बहुत कंप्रेशन बचा हुआ रहेगा। इस बात को समझिए, जब दोनों ब्लॉक एक साथ मूव करने लगेगा तो स्प्रिंग का कंप्रेशन कुछ बचा हुआ रहेगा। तो ये लिखते हैं when both block move together, दोनों साथ साथ मूव करेगा, move together, move together, then compression of a spring is x metre लिख देते हैं, x metre मान लिए हैं। तो ध्यान से समझिएगा, सबसे पहले दोनों जब साथ साथ मूव करेगा, और क्यों साथ साथ मूव करेगा उसका रीजन हम अभी बताए हैं। ये जब इसको स्प्रिंग को धक्का देगा तो स्प्रिंग कंप्रेस होने लगेगा और उसके कारण फोर्स लगेगा। जब दोनों का वेलोसिटी सेम होगा यानी कि तब स्प्रिंग थोड़ा रहेगा और दोनों क्या रहेगा, एक साथ मूव करता रहेगा। तो पहले बाय कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम लगाइए, इसमें दोनों साथ कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम, पी से मोमेंटम होता है, कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम लगाइए पहले। तो लगाइएगा P final equal to P initial. Initial में सिर्फ ये ब्लॉक मूव कर रहा था दो गुने वन मीटर पर सेकेंड से, अब बाद में दोनों साथ साथ मूव कर रहा है तो दो प्लस दो चार इंटू भी, तब भी बराबर आ गया दो बटा चार यानी zero point five metre per second से दोनों मूव कर रहा है। क्या कर रहा है, दोनों zero point five metre per second से मूव कर रहा है। इस बात को समझ लीजिए अच्छी तरह से। तो वही कहता है find maximum compression of spring. Compression of spring निकाल रहा है मैक्सिमम क्या होगा, तो उसी समय मैक्सिमम वो कंप्रेशन भी रहेगा। तो जरा गौर से देखिएगा, ध्यान समझिएगा। अब क्या करना, कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम तो लग गया, लेकिन आपका एक्स का वैल्यू आया नहीं, तो आप लगाइए बाय कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी, पहले मोमेंटम तब energy, by conservation of energy, energy के कंजर्वेशन से। देखिए कोई ब्लॉक ऊपर नीचे नहीं गया है और स्मूथ सरफेस भी है, तो यहाँ पर अब देखिए ध्यान से, कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी जो होगा, total mechanical energy finally equal to total mechanical energy initially. अब देखिए इनिशियली फाइनल में कौन कौन मूव कर रहा है, तो ये ब्लॉक मूव कर रहा है, ये ब्लॉक मूव कर रहा है, स्प्रिंग में कंप्रेशन भी है, तो हाफ एम दोनों ब्लॉक साथ साथ मूव कर रहा था, तो half M V square zero point five का whole square, half K X square equal to, initial में तो सिर्फ ये मूव कर रहा था, kinetic half M V square. देख लीजिए ध्यान से, तो ये हो गया दो दो चार दो, और जीरो पॉइंट फाइव का स्क्वायर कीजिए तो जीरो पॉइंट टू फाइव आएगा, प्लस हाफ, और यहाँ एक्स का जो वैल्यू दिया, वो के का वैल्यू जो दिया था क्वेश्चन में, वो कितना दिया था, हंड्रेड दिया था, कितना दिया था, hundred, X square equal to one. अब देखिए fifty x square equal to हो जाएगा one minus zero point two five, zero point five. देख लीजिए जीरो पॉइंट क्या हो जाएगा आपका, फाइव हो जाएगा, इस बात को समझ लीजिए। पॉइंट फाइव गुने point five, point two five हो गया था, लेकिन इसमें दो से गुना कीजिए तो फिर से पॉइंट फाइव आ जाएगा ये। इसको दो से गुना कीजिए तो अब एक्स स्क्वायर इक्वल टू क्या होगा, पॉइंट फाइव बाई फिफ्टी, यानी एक बटा सौ, तो एक्स बराबर हो जाएगा वन बटा दस सेंटीमीटर, यानी कि दस सेंटीमीटर, यानी दस सेंटीमीटर से स्प्रिंग क्या कर गया, कंप्रेस कर गया होगा। अगर कोई प्रॉब्लम है तो हमसे राइज कर सकते हैं। देखिए फोर्टी टू नंबर प्रॉब्लम में आइए, कहता है एक आपका यहाँ पर ब्लॉक रखा हुआ है और ब्लॉक जो है दस किलो का है, एक दो किलो का नहीं है, दस किलो का है। एगो बुलेट है, बुलेट मतलब होता है गोली, बंदूक से निकला हुआ है, जो बाप रे बाप पांच सौ मीटर पर सेकंड से जा रहा है, इतना हाई स्पीड है, सोच लीजिए। लेकिन मास इसका बहुत कम है, ट्वेंटी ग्राम का है मास। Wooden block of ten KG calculating level, तो bullet emerge with a speed hundred metre per second, यानी बुलेट इतना ताकतवर था ये वुडन प्लेट को छेद करते हुए बाहर निकल गया। लेकिन जब बुलेट बाहर निकला ना, इसका स्पीड सौ मीटर पर सेकंड बचा हुआ था मात्र। यानी वुडन प्लेट जो है पांच सौ से सौ कर ला दिया था इसके रेसिस्टेंस फोर्स लगा करके। ब्लॉक स्लाइड ट्वेंटी सेंटीमीटर ऑफ सर्फेस, जिसके कारण ब्लॉक जो है ना बीस सेंटीमीटर सरक गया। बीस सेंटीमीटर क्या हो गया, सरक गया।
On rough surface find the friction coefficient between block. देखिए अब इसमें कितना कंसेप्ट लगेगा, सब क्वेश्चन एक साथ आ रहा है। अब देखिए जब भी इस तरह से रहे, गोली मार दिए, बंदूक छोड़ दिए, तोप से उड़ा दिए, ढेला मार दिए, पत्थर मार दिए, जो भी रहे, सबसे पहले कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम, उसके बाद कुछ सोचिएगा। बाय कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम, देखिए सबसे पहले यही लगेगा, याद रखिएगा, क्योंकि कॉलिजन का सबसे पहला है, ये हर बार लगता है। तो देखिए पी फाइनल बराबर पी इनिशियल, जो भी लिखिए, इनिशियल में सिर्फ बुलेट ये मूव कर रहा था, 20 ग्राम का था तो इतना केजी, और 500 मीटर पर सेकंड से चल रहा था इनिशियल में। फाइनल में यही बुलेट जो है 20 ग्राम वाला ही 100 मीटर पर सेकंड से चल रहा था, लेकिन ये 10 केजी ब्लॉक का वेलोसिटी कितना था ये पता नहीं है। और इस वेलोसिटी को यहाँ पर फाइनल में जो वेलोसिटी है इस 20 ग्राम का ये हो गया, बीस सॉरी दस केजी वाला का वेलोसिटी क्या है, मतलब बुलेट लगा हो तो ब्लॉक में भी स्पीड आया होगा तब नहीं खिसका होगा, तो इनिशियल स्पीड निकाल रहे ब्लॉक का क्या आया होगा। तो देखिए यहाँ से अगर निकालेंगे v बराबर, तो देखिए एक जीरो दो जीरो तीन जीरो गायब, तो दस माइनस एक जीरो दो जीरो तीन जीरो गायब दो और डिवाइड बाई दस, यानी कि zero point eight metre per second initial. चलिए देखिए ये क्वेश्चन में हम वही कर रहे थे, यहाँ पर हम क्या लगा दिए P final equal to P initial. तो देखिए आपका फाइनल में ये बुलेट को मूव करा कितना से, तो उसका लिख दिया बुलेट का। ब्लॉक का इनिशियल वेलोसिटी कुछ आ गया धक्का लगने के कारण, इनिशियल में इसका मोमेंटम इतना था। अब यहाँ से इनिशियल स्पीड ऑफ ब्लॉक आ गया आपको 0.8 मीटर पर सेकेंड आ गया है, कोई बात नहीं है, 0.8 मीटर पर सेकेंड आ गया तो आ गया है। अब आपको पता है कि इतना दूर जाने के बाद वो रुक गया है, तो अब आइए कहाँ से, अब इसके बाद आप आइए काइनेमेटिक्स में। We know that, we know that, आप जानते हैं, क्या जानते हैं भाई, तो V square U square two X पढ़े हैं, जरूर आप पढ़े होंगे। अब देखिए ध्यान से, फाइनल स्पीड जीरो है क्योंकि जाके रुक गया 20 सेंटीमीटर में ये ब्लॉक। इनिशियल कितना था, 0.8 का होल स्क्वायर था, आप plus two into A into X था, तो ए बराबर होगा 0.8 into 0.8 divided by two into X, 20 centimetre यानी 0.2। तो टू फोर जा और टू टू जा, यानी कि एक्सेलरेशन जो है आपका आएगा ए बराबर minus one point six metre per second square आएगा, डीएलसेशन आ गया। और अब फिर से आइए बाई फ्रिक्शन से, we know that फिर से लिखिए, क्या जानते हैं आप we know that, Deceleration, deceleration, deceleration on rough road, rough road, deceleration on rough road. A बराबर क्या होगा? माइनस म्यू जी होगा। तो ए बराबर क्या होगा? माइनस म्यू जी का माइनस वन पॉइंट सिक्स और म्यू और जी का वैल्यू दस, तो म्यू बराबर क्या आ गया आपका? माइनस तो यहाँ इधर भी होता है, तो जीरो पॉइंट वन सिक्स आ गया म्यू का वैल्यू। देखिए अगर किन्हीं को भी फिर से कुछ क्वेश्चन एराइज करना हो तो हमसे कर सकते हैं आप पर्सनली, कोई दिक्कत नहीं है। अड़तालीस नंबर प्रॉब्लम, फोर्टी एट नंबर इसी को कहते हैं, अड़तालीस को कहते हैं, ठीक है। कहता है सॉरी फोर्टी सेवन पहले, उसके बाद अड़तालीस, फोर्टी सेवन नंबर क्वेश्चन कहता है bullet of mass 25 gram fire horizontally in a ballistic pendulum of a mass of 5 kg and get embedded in it. देखिए बैलिस्टिक पेंडुलम रहे, बॉब वाला पेंडुलम रहे, कोई ऑब्जेक्ट लटका रहे, हमको उससे कोई मतलब नहीं है। हम ऑब्जेक्ट लगा पेंडुलम ये भी तो काम करेगा, ऐसे घूमेगा तो ऊपर ऐसे जाएगा, काम खत्म। कहता है एक बैलिस्टिक पेंडुलम लटका हुआ है जो पांच केजी का, यानी कि ये पांच केजी का ब्लॉक यहाँ लटका हुआ है। एगो हॉरिजॉन्टल में बुलेट फायर किया गया है, यहाँ से एक गोली फायर किया गया है, ये बुलेट जाकर के इसमें एम्बेडेड हो गया, मतलब एम्बेडेड मतलब उसमें घुस के रह गया, निकला नहीं बाहर। इसके पहले वाला क्वेश्चन बनाया था उसमें बाहर निकल गया था छेद करते हुए, इसमें एम्बेडेड जो नहीं जानते लिख लिया, एम्बेडेड मतलब उसी में अटक जाना। तो ये बुलेट जाकर उसी में अटक गया। बुलेट का मास है जो 25 ग्राम है, कितना ग्राम है? 25 ग्राम है। कहता है centre of pendulum rise by 10 centimetre, मतलब ये ब्लॉक जो है ना इसमें सा, अब बुलेट मारकर इसमें जब घुस गया, इसमें मोमेंटम देगा ना, तो ये ब्लॉक ऊपर चढ़ने लगा और चढ़ते चढ़ते ये ब्लॉक है जो ऐसे यहाँ पर आ गया ऐसे। तो कहता है अपने लेवल से ये 10 सेंटीमीटर राइज कर गया। कितना सेंटीमीटर राइज कर गया? 10 सेंटीमीटर। तो कहता है बुलेट का स्पीड क्या था इनिशियल में, वो बता दीजिए, यही क्वेश्चन कह रहा है। बुलेट का स्पीड बता दीजिए कि कितना होगा, 10 सेंटीमीटर से राइज कर गया है आपका क्या, देख लीजिए ध्यान से। तो देखिए अगर वर्क पावर एनर्जी याद है, देखिए सबसे पहले कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम लगाते हैं at any condition at any cost, by conservation of momentum, conservation of momentum, conservation of momentum के अनुसार पर क्या लिखिएगा, पी फाइनल बराबर पी इनिशियल जो भी लिखिए, या पी इनिशियल बराबर पी फाइनल भी लिख सकते हैं। इनिशियल में 5 केजी वाला रेस्ट में है, पांच गुने जीरो, पच्चीस ग्राम वाला पच्चीस गुने पच्चीस ग्राम, तो पच्चीस गुने ten to power minus three K G, और वेलोसिटी ऑफ बुलेट बाद में दोनों एक के साथ रह गया है, पता नहीं दोनों एक के साथ रह गया है घुस करके। तो पांच के जी और पच्चीस ग्राम को लिखते हैं जोड़ करके, पांच के जी और पच्चीस ग्राम ऐसे लिखा गया जोड़ जाड़ के। अब वेलोसिटी यहाँ का हमको पता नहीं है कि भी कितना है, तो इंटू भी मान लेते हैं। देखिए ये जीरो था, यानी कि आपको क्या आ गया वो समझिए, पच्चीस गुने ten to power minus three speed of initial bullet और five point zero zero two five into V equation number first, first आ गया। यहाँ सॉल्यूशन नहीं मिल पाया है हमको। देखिए यहाँ का वेलोसिटी क्या हो कि ऊपर चढ़ा गया है। अगर वर्क और एनर्जी का कंसेप्ट आप याद करके रखे हैं तो यहाँ से सेकंड में बनेगा, नहीं तो घंटा लगेगा। तो हम तो याद करके रखे हैं, कोई ऑब्जेक्ट इतना राइज कर गया या वहां से गिराने के बाद यहाँ वेलोसिटी इतना गया, तो उसका formula under root two G H होता था। आप लोग को शायद याद होगा कि बाई कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी बताएं तो लिखते हैं by conservation of energy, by conservation of energy, energy के कंजर्वेशन से, एनर्जी के कंजर्वेशन से बनाते हैं, बना देते हैं, टेंशन मत लीजिए। ये हाइट है पर है, और यहाँ, यहाँ में कंजर्वेशन लगाते हैं। इसको जानते हैं क्या कहते हैं? एक्सट्रीम पोजीशन, इसको कहते हैं mean position. The total mechanical energy at mean, total mechanical energy at extreme, तो लगा देते हैं। मीन पर हाइट जीरो मानिएगा तो potential zero plus half M V square रहेगा, वहां पर एम जी एच रहेगा, काइनेटिक जीरो होगा, एक्सट्रीम पर काइनेटिक जीरो। यहाँ से भी बराबर आ गया under root two G H, यानी भी बराबर under root two G H, तो two into ten into zero point one, क्योंकि दस सेंटीमीटर को जीरो पॉइंट वन ही लिखा जाता है, यानी रूट टू मीटर पर सेकेंड आ गया। ये वाला भी का वैल्यू, अब भी का वैल्यू यहाँ पुट कीजिए तो फ्रॉम इक्वेशन फर्स्ट से आइए, फ्रॉम इक्वेशन फर्स्ट से आइएगा तो स्पीड ऑफ बुलेट जो होगा five point zero two five into root under two divided by पच्चीस गुने ten to power minus three. देखिए ये तीन जीरो तो गायब हो जाएगा, तो यू बी जो आएगा पच्चीस दूना पचास, जीरो एक और root two, one point four one four, यानी कि चौदह दूनी अट्ठाईस, लगभग दो सौ अस्सी या मीटर या दो सौ बिरासी मीटर पर सेकंड के आसपास आया होगा। देख लीजिए आंसर। किन्हीं को कोई कष्ट है तो हमको बतलाइए, हम बताने के लिए आपको तैयार हैं। छोड़ दें, अब नहीं पढ़ना है, रिवीजन कर लीजिएगा सब लोग अच्छा से। आज वीडियो डाल देंगे फिर से दोबारा इसको, ठीक है।
ठीक है।